Hello students, welcome to channel सब कुछ नो। आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास सेवन मैथ का एक्सरसाइज बारह का थर्ड पार्ट। इससे पहले आप लोगों ने सेकेंड पार्ट में क्वेश्चन थर्ड तक पूरा कंप्लीट पढ़ाई किया था। अगर आप लोग चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। तो देखिए यहाँ क्वेश्चन नंबर फोर दिया हुआ है, निशा के विद्यालय में खेल के मैदान की लंबाई 60 मीटर है, चौड़ाई 50 मीटर है। खेल के मैदान का क्षेत्रफल एयर में बताइए। अब ये एयर में क्या दिया, देखिए यहाँ लंबाई चौड़ाई मीटर में दिया है, लेकिन पूछा है क्षेत्रफल मीटर में नहीं एयर में। तो पहले इसको आप लोग याद रखेंगे, 100 मीटर स्क्वायर बराबर होता है एक एयर और दस हजार मीटर स्क्वायर बराबर होता है एक हेक्टेयर। ये फार्मूला आप लोग याद रखेंगे। 100 मीटर स्क्वायर रहेगा तो एक एयर होगा और दस हजार मीटर स्क्वायर रहेगा तो एक हेक्टेयर होगा। इसको आप लोग याद रखेंगे, इसका यूज होगा सभी क्वेश्चंस में जिसमें पूछेगा। अब जैसे मान लीजिए यहाँ मीटर में दिया है और पूछा है एयर में, तो 100 मीटर स्क्वायर बराबर एक एयर होता है, इसको याद होना चाहिए आप लोगों को। तो कहा है कि निशा के विद्यालय में खेल के मैदान की लंबाई 60 मीटर और चौड़ाई 50 मीटर है। दोनों जब अलग अलग होंगे लंबाई और चौड़ाई तो आप लोग समझ जाएँगे कि आयत है, और दोनों अगर बराबर होंगे तो समझ जाएँगे आप लोग कि वर्ग है। तो आयत का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल पूछा है तो क्षेत्रफल का फार्मूला आप लोग जानेंगे, लिखेंगे पहले लिख, एक बार यहाँ पर लिखेंगे मैदान की लंबाई, मैदान की लंबाई बराबर दे दिया है 60 मीटर लिख लेंगे। चौड़ाई भी दिया है, लिखेंगे मैदान की चौड़ाई, मैदान की चौड़ाई बराबर 50 मीटर, दोनों दे दिया है। पूछा है मैदान का क्षेत्रफल एयर में, पहले तो हम लोग मैदान का क्षेत्रफल निकालेंगे मीटर में होगा, बाद में उसको एयर में चेंज करेंगे। तो देखिए लिखेंगे हम लोग मैदान का क्षेत्रफल पूछा है तो मैदान का क्षेत्रफल बराबर मैदान का क्षेत्रफल बराबर फार्मूला होता है, देखिए ये आयत है, क्योंकि दोनों अलग अलग है तो आयत होगा। तो आयत का क्षेत्रफल आप लोग जानते हैं, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। फार्मूला हमने बताया था, लंबाई गुणा में चौड़ाई। लंबाई को एल से, चौड़ाई को बी से लिखते हैं, चाहे एल और बी लिखेंगे चाहे लंबाई और चौड़ाई लिखेंगे। क्षेत्रफल पूछा है, लंबाई देखिए दे दिया है 60 मीटर, तो लंबाई की जगह पर लिखेंगे, गुणा में चौड़ाई देखिए 50 दिया है तो 50 लिखेंगे, दोनों का गुणा कर लेंगे तो हो जाएगा 3000। क्षेत्रफल को हमने बताया था हमेशा स्क्वायर में लिखते हैं, तो ये मीटर में दिया हुआ है तो मीटर का स्क्वायर लिख लेंगे। अब देखिए अगर मान लीजिए यहाँ एयर में नहीं पूछा होता क्वेश्चन तो हम लोग यही लिख लेते हैं, आंसर हो जाता है। लेकिन पूछा है क्षेत्रफल किसमें बताना है, एयर में बताइए। अब हम लोग इसका यूज करेंगे। देखिए 3000 मीटर स्क्वायर आया, जबकि 100 मीटर स्क्वायर बराबर एक एयर होता है। एक एयर कितना होता है, 100 मीटर स्क्वायर, और इतना मीटर स्क्वायर क्या करेंगे, एयर में बदलने के लिए भाग करना पड़ेगा। तो हम लोग लिखेंगे, यहीं पर बदल लेंगे, ये दिया है 3000 और बटा में कितना कर लेंगे 100। जब 100 से भाग करेंगे तो बदल जाएगा किसमें, एयर में। एक जीरो से एक जीरो, फिर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल कर लेंगे। 30 में एक से भाग करेंगे तो 30 आएगा, 30 एयर, यही आंसर हो जाएगा आपका 30 एयर। तो इस तरह से देखिए क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना। हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 को देखते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 5 दिया हुआ है, अविनाश के कृषि फार्म की लंबाई 240 मीटर और चौड़ाई 110 मीटर है। कृषि फार्म का क्षेत्रफल हेक्टेयर में ज्ञात कीजिए। अभी हमने यहाँ जो फार्मूला लिखा हुआ था जो चेंज करने के लिए, हेक्टेयर को 10,000 मीटर का स्क्वायर बराबर एक हेक्टेयर होता है। पहले जो दिया हुआ उसको लिखते हैं। कृषि फार्म की लंबाई दिया तो हम लोग लिखते हैं फार्म की लंबाई बराबर 240 मीटर और चौड़ाई भी दे दिया है तो लिखेंगे कृषि फार्म की चौड़ाई बराबर चौड़ाई बराबर 110 मीटर। क्षेत्रफल पूछा है तो पहले हम लोग क्षेत्रफल लिखेंगे। लिखेंगे कृषि फार्म का क्षेत्रफल बराबर क्षेत्रफल बराबर, आप लोग जानते हैं क्षेत्रफल में लंबाई और चौड़ाई का गुणा होता है। जब दोनों अलग अलग है तो आयत होगा, आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई होता है। तो लंबाई देखिए दे दिया है 240 गुणा में चौड़ाई दे दिया है 110, दोनों का गुणा कर लेते हैं। जब गुणा करेंगे तो होगा इतना, इसको लिखेंगे मीटर में दिया है तो देखिए मीटर का स्क्वायर लिखेंगे, लेकिन हमको अब बताना किसमें है, अगर हेक्टेयर में नहीं पूछता तो हम लोग यही आंसर लिख सकते थे, लेकिन देखिए कह रहा है क्षेत्रफल को हेक्टेयर में बता, बताना है, तो जब हेक्टेयर में बताएंगे तो हम लोग इसमें क्या करेंगे, हेक्टेयर में बदलने के लिए दस हजार से भाग करेंगे। जब दस हजार से भाग करेंगे तो ये बदल जाएगा हेक्टेयर में। अब दस हजार से दो जीरो से देखिए दो जीरो को कैंसिल कर लेंगे और सौ से दो सौ चौंसठ में भाग करना है, तो भाग करेंगे जितना आएगा वही हेक्टेयर होगा। तो देखिए जब भाग करेंगे तो दो दशमलव छः चार आएगा और हेक्टेयर, यही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोगों को सॉल्व कर लेना है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया हुआ है, एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल जीरो दशमलव पाँच हेक्टेयर है। यदि इस आयताकार मैदान की एक भुजा 125 मीटर है तो दूसरी भुजा ज्ञात कीजिए। दूसरी भुजा मतलब एक भुजा दे दिया 125, दो दूसरी पूछा है। दूसरी मतलब एक लंबाई होता है एक चौड़ाई होता है आयत में, तो एक कोई दे दिया 125, दूसरा पूछा है, तो हम लोग लिखेंगे पहले जो दिया उसको लिखेंगे, लिखेंगे आयताकार मैदान की एक भुजा बराबर 125 मीटर दे दिया है। दूसरी भुजा पूछना है, दूसरी भुजा हमको पता नहीं है, कुछ भी हम लोग लिख सकते हैं उसके जगह पर। और क्षेत्रफल दे दिया है, क्षेत्रफल देखिए दे दिया है, क्षेत्रफल बराबर जीरो दशमलव पांच हेक्टेयर। अब आप लोग एक बात ये ध्यान में रखेंगे, जब ये मीटर में दिया तो ये हेक्टेयर में नहीं होना चाहिए, ये भी मीटर में होना चाहिए। तो आप लोग जानते हैं कि दस हजार मीटर स्क्वायर बराबर एक हेक्टेयर होता है, तो और जबकि ये हेक्टेयर में है, इसको मीटर में बदलना है तो हम लोग क्या करेंगे, दस हजार से इसमें गुणा कर लेंगे। जब मीटर में बदलना है तो गुणा कर लेंगे दस हजार से, तो ये बदल जाएगा किसमें, मीटर स्क्वायर में। अब जब गुणा कर लेंगे तो देखिए ये कितना हो जाएगा, इतना हो जाएगा। देखिए इसका जब इसमें गुणा करेंगे तो एक जीरो एक दशमलव से हट जाएगा, पाँच का एक में गुणा पाँच और तीन बार जीरो, मतलब इतना मीटर का स्क्वायर हो जाएगा क्षेत्रफल। हमने इसको मीटर स्क्वायर में क्यों बदला, क्योंकि भुजा ये मीटर में दिया है और ये हेक्टेयर में, तो हेक्टेयर से जब मीटर में बदलेंगे तो दस हजार का गुणा करना पड़ेगा। तो ये देखिए क्षेत्रफल दे दिया, भुजा दे दिया, दूसरी भुजा पूछ रहा तो हम लोग मान लेते हैं, लिखेंगे यहाँ माना, माना दूसरी भुजा बराबर, दूसरी भुजा बराबर एक्स मीटर, हम लोग कुछ भी मान सकते हैं, हमने मान लीजिए एक्स मीटर मान लिया है। तो अब हम लोग कैसे लिखेंगे, लिखेंगे अतः हम लोग जानते हैं ये आयताकार मैदान है, आयताकार मैदान का क्षेत्रफल लिखेंगे आयताकार, लिखेंगे आयताकार मैदान का क्षेत्रफल बराबर, लिखेंगे आयताकार मैदान का क्षेत्रफल बराबर, फार्मूला होता है लंबाई गुणा में चौड़ाई, आप लोग जानते हैं ये आयताकार मैदान का क्षेत्रफल निकालना है तो आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई। अब क्षेत्रफल देखिए दे दिया यहाँ पांच हजार, क्षेत्रफल के जगह पर लिखेंगे पांच हजार बराबर लंबाई, लंबाई का मतलब क्या हुआ, कोई भी इसमें से लंबाई चौड़ाई नहीं पता है, एक भुजा दूसरी भुजा है, एक भुजा किसी के जगह पर भी ये लिख लेंगे 125 और दूसरा वाला हम लोगों ने माना है एक्स, तो एक्स लिख लेंगे। सॉल्व करना हम लोगों को एक्स का मान निकालना है, मतलब दूसरी भुजा का मान निकालना है। तो 125 देखिए इधर गुणा में इधर आएगा तो भाग में होगा, तो 5000 बटा में 125 लिखेंगे, यहाँ बच जाएगा एक्स, एक्स मतलब दूसरी भुजा। 125 से जब इसमें भाग करेंगे तो, तो 40 बार में ये कटा, एक्स का मान 40 आया, यही लिखेंगे, मतलब दूसरी भुजा लिखेंगे। अतः दूसरी भुजा बराबर 40 मीटर, ये आंसर हो जाएगा। दूसरी भुजा बराबर 40 मीटर लिख लेंगे। हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन दिया है, एक वर्गाकार टाइल की एक भुजा 12 सेमी है, टाइल का क्षेत्रफल और परिमाप ज्ञात कीजिए। देखिए वर्ग नाम दे दिया है तो आप लोग वर्ग का क्षेत्रफल और, और परिमाप का फार्मूला लगाएंगे, लिखेंगे। एक बार जो दिया है इसको लिख लेते हैं, वर्गाकार, वर्गाकार टाइल की एक भुजा दे दिया है, एक भुजा बराबर बारह सेमी। तो वर्ग में आप लोग जानते हैं सभी भुजाएँ बराबर होती हैं, एक ही भुजा से मतलब है। तो भुजा दे दिया बारह सेमी, क्षेत्रफल पूछा है तो लिखेंगे वर्गाकार, वर्गाकार लिख लेंगे यहाँ, इसलिए वर्गाकार टाइल का क्षेत्रफल बराबर, क्षेत्रफल बराबर आप लोग जानते हैं वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा का स्क्वायर। ऐसे हमने लिखवाया था फार्मूला आप लोगों को, ए का स्क्वायर, ए क्या है, भुजा, यही बारह। तो हम लोग हल कर लेते हैं, ए के जगह पर बारह लिखेंगे तो बारह का स्क्वायर होगा, बारह स्क्वायर मतलब बारह गुणा में बारह लिखेंगे, बारह का बारह में गुणा जब करेंगे तो एक सौ चौवालीस होगा। सेमी में दिया है तो सेमी का स्क्वायर लिख लेंगे, इसी को वर्ग सेमी भी लिख सकते हैं आप लोग, यही आंसर हो जाएगा। और वर्ग वर्गाकार टाइल का परिमाप भी पूछा तो हम लोग लिखेंगे तथा वर्गाकार टाइल का परिमाप, परिमाप बराबर, परिमाप आप लोग जानते हैं वर्ग के परिमाप का फार्मूला हमने बताया था, चार गुणे ए हमने लिखा था, चार ए या चार गुणा भुजा, तो चार गुणा में भुजा का मान देखिए दे दिया बारह, गुणा कर लेंगे तो अड़तालीस होगा, इसको सेमी है तो सेमी में लिखेंगे, ये आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना है। तो आज के लिए बस इतना ही। अब, अब आप लोग अगले पार्ट में जो भी क्वेश्चन इस एक्सरसाइज में बचे हुए हैं उस एक्सरसाइज को पूरा कंप्लीट करेंगे। इस एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चन को आप लोग अगले वाले पार्ट में पढ़ेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।